हे हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज फिर से आप सभी के लिए एक लेटेस्ट और यूनिक वीडियो लेकर आया हूं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो पे हम सीखने वाले हैं कि अपने कंप्यूटर से अपने आईफोन पे किसी भी फाइल को किस तरीक़ा से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फाइल्स बोले तो जैसे कोई वीडियोस है, ऑडियो है, या तो फिर कोई फ़ोटोज़ भी है। अपने कंप्यूटर से अपने मोबाइल फ़ोन यानी आईफोन पे, चाहे आपके पास आईफोन्स का कोई भी मॉडल्स है, आईफोन थर्टी प्रो है, थर्टी है, फोर्टीन है, फोर्टी प्लस है, जो भी है, किस तरीके से ट्रांसफ़र कर सकते हैं आज के इस वीडियो पे यही हम सीखने वाले हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को कुछ बता देना चाहूँगा। ये जो अभी हम करने के लिए जा रहे हैं फाइल ट्रांसफ़र, जी हाँ दोस्तों, कोई भी मीडिया को ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं अपने विंडोज़ से अपने आईफोन्स पे, इसके लिए आपको हो सकता है कुछ कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगा। तो वो चीज़ क्या है जिसके बारे में मैं आज सबसे पहले आप लोगों को बता देना बेटर समझूंगा। पहले तो आपके पास एक डाटा केबल होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक डाटा केबल होना चाहिए। अगर आपके पास data cable USB to iPhone का जो पोर्ट होता है वो है तो बेस्ट है। अगर आपके पास यूएसबी का पोर्ट वाला डाटा केबल नहीं है तो फिर आपको एक इस टाइप से, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखाई दे रहा है ये एडेप्टर है, मेरा जो डाटा केबल है ये सी टाइप का है, ये मेरा सी टाइप का डाटा है, ये मेरे चार्जर पे लगता है, और ये है जो है ये आईफोन का पोर्ट है, ये मेरे फ़ोन के तरफ लगता है। तो अगर इस टाइप से आपके पास भी केबल है तो आपको एक तो ये एडेप्टर छोटा सा जो कि यूएसबी पोर्ट होता है, ये कन्वर्टर, ये आपको ज़रूरी पड़ेगा। ये क्या है, जैसे सी टाइप है, इसके पीछे इस तरीके से मैं इसको इंसर्ट करता हूँ सी टाइप, और ये बन गया एक तरफ से यूएसबी, और इधर जो है ये हमारा आईफोन का जो पोर्ट है वही है जो कि हमारे मोबाइल फ़ोन पे लगेगा। तो आपको इस चीज़ का एक ज़रूरत पड़ सकता है। और दूसरा एक आपके पास डाटा केबल होना चाहिए। मैं डाटा केबल इसलिए होना चाहिए कह रहा हूँ क्योंकि देखिए आईफोन पे कोई भी डाटा अगर आप लेते हैं कंप्यूटर से तो काफ़ी सारे ऑप्शंस है, बट मैं जो अभी आपको ऑप्शंस बताने जा रहा हूँ फाइल ट्रांसफरिंग करने का, ये सबसे बेस्ट तरीका है। क्योंकि इसके अलावा और भी काफ़ी सारे तरीके हैं, आप लोग काफ़ी सारे वीडियोस वगैरह यूट्यूब में देखे होंगे, लेकिन वो सारे के सारे बकवास है, मेरे को बेटर नहीं लगता है। जो सबसे बेस्ट है वो है यही। तो उसके लिए आपको एक डाटा केबल, अगर ये नहीं है तो ये एक छोटा सा एडेप्टर अमेज़ोन के थ्रू आप परचेस कर सकते हैं, या तो फिर ये मार्केट में भी मिल जाता है, ज़्यादा नहीं पचास से सौ रुपये का ये आता है। और तीसरा ऑप्शन जो है वो आपके पास जो एप्पल के तरफ से iTunes बोल के एक सॉफ्टवेयर आता है, iTunes iTunes सॉफ्टवेयर आपके पास होना चाहिए आपके कंप्यूटर पे। अगर नहीं है तो आप उसको गूगल पे जाके सर्च कीजिए, iTunes एप्पल डॉट कॉम का वेबसाइट में भी मिल जाएगा। वहाँ से आप iTunes जो सॉफ्टवेयर है उसको अपने कंप्यूटर्स पे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर लीजिए, और जो भी अभी हम फाइल ट्रांसफ़र करेंगे वो iTunes सॉफ्टवेयर के थ्रू करेंगे। तो इन सब चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ सकता है। अब चलिए मैं आप लोगों को मेरे डेस्कटॉप की ओर लेके चलता हूँ और मैं फाइल ट्रांसफ़र कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। सो फाइनली मैं हूँ मेरे डेस्कटॉप पे। जैसे कि मैंने कहा था iTunes की बात कर रहा था, ये देखिए यहाँ पे जो आपको दिख रहा है ना ये iTunes है। ये अगर सॉफ्टवेयर आपके पीसी पे इंस्टॉल नहीं है तो आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके लिए सिंपली आप गूगल पे जाइए, गूगल पे जाके अगर iTunes डाउनलोड लिखकर सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको देखिए iTunes डॉट कॉम सॉफ्टोनिक जो सॉफ्टवेयर का वेबसाइट है वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर support dot A P Apple dot com जो है ये वाली वेबसाइट से यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। बट मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करते यहाँ पे जो है आपको iTunes का काफ़ी सारे वर्जन पे यहाँ पे सॉफ्टवेयर मिल जाएगा। देखिए अगर आपका कंप्यूटर 32 बीट का है तो ये वाले आप डाउनलोड कीजिए, 64 बीट का है तो ये वाला डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने सिस्टम पे। देन उसके बाद ये सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। iTunes को जैसे कि मैंने देखिए यहाँ पे ओपन किया तो ये iTunes सॉफ्टवेयर है, ओपन हो गया। अब हमें क्या करना है, जो मैं डाटा केबल की बात कर रहा था ना, ये डाटा केबल वो हमें क्या करना पड़ेगा, जो एक तरफ से है मोबाइल फ़ोन को इधर लगा देंगे एंड then ये वाले जो यूएसबी है ये अपने सीपीयू से कनेक्ट कर लेंगे। जी हाँ दोस्तों, ये अपने सीपीयू से कनेक्ट कर लेते हैं हम। सीपीयू से मैंने सीपीयू पे अपना लगाया है और सीपीयू पे लगाते ही ये देखिए ये सीपीयू पे लगाया, कनेक्ट कर लिया और मेरे यहाँ पे जो है आपको दिखाई दे रहा है डिस्प्ले पे ये आ गया। इसको हम सारे को क्लोज कर देते हैं। जैसे ही हम कनेक्ट करेंगे ऊपर में यहाँ पे सिंक्रोनाइज होना शुरू हो जाएगा और यहाँ पे जो है ना iTunes का यहाँ पे छोटा सा मोबाइल फ़ोन जो है आईफोन का सिंबल आ जाएगा। इस पर हमें क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही जो यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है ना फाइल शेयरिंग, देखिए यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको दिख जाएगा, बट आपको ये जो फाइल शेयरिंग का ऑप्शन है ना इस पर क्लिक करना है। फाइल शेयरिंग के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके पास कुछ ऐप्स का इस तरीके से आ जाएगा। आपके आईफोन पे जो भी ऐप्स होगा वो आ जाएगा। बट मैं यहाँ पे गूगल क्रोम का यूज करने वाला हूँ, तो मैं गूगल क्रोम पे क्लिक करता हूँ एंड जैसे कि मुझे कोई फाइल्स वीडियोस यहाँ पे ऐड करना है तो यहाँ पे देखिए ऐड फाइल का ऑप्शन है, इस पर ऐड फाइल पे मैं क्लिक करता हूँ एंड मेरे यहाँ पे एक रील्स मैंने अभी बनाया था, ये वाले रील्स को मैं अपने फ़ोन पे लेना चाहता हूँ। तो मान लीजिए ये वाला रील्स है, ये रील्स को मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया वीडियोस को और यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखिए ये मेरे क्या बता रहा है, एन आइटम नेम सपनों में जो मेरा रील्स था ये ऑलरेडी यहाँ पे है, तो ये रिप्लेस मैं कर सकता हूँ या फिर डोंट रिप्लेस. मैं यहाँ पे रिप्लेस पे क्लिक करता हूँ क्योंकि वो पहले से मेरे यहाँ पे मैंने कर रखा था। तो इस तरीक़ा से यहाँ पे आप ऐड फाइल कर सकते हैं। जैसे मैं चलिए कुछ एक दूसरा ही कोई ऑप्शंस आपको करके दिखाता हूँ, एक फ़ोटो ही करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए ये वाला फ़ोटो है, मैं करता हूँ, मैंने क्लिक किया, यहाँ पे देखिए I M C ये वाला जो फ़ोटो है यहाँ पे ऐड हो गया। अगर यहाँ से कोई मेरे को आईफोन से कोई भी चीज़ जैसे लाइक ये वाला एक फ़ोटो जो मैंने अभी लाया, ये वाले फ़ोटोज़ को अगर मेरे को अपने कंप्यूटर्स पे लेना है तो मैं इस फ़ोटोज़ को क्लिक करूँगा। यहाँ पे सेव का ऑप्शन है, सेव पे क्लिक करेंगे। मैं अपने कंप्यूटर्स पे कहाँ पे इस फ़ोटो को सेव करना चाहता हूँ वहाँ पे सेलेक्ट करके, जैसे मैंने डेस्कटॉप किया, सेलेक्ट फोल्डर, और देखिए यहाँ पे फटाफट ये कॉपी हो गया। ये वाले जो फ़ोटो था ये मेरे डेस्कटॉप पे आ गया होगा, देखिए यहाँ पे आ गया मेरे डेस्कटॉप पे, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा।
तो इस तरीक़ा से अपने आईफोन से कंप्यूटर में, कंप्यूटर से आईफोन में कोई भी फाइल, वीडियोस हो, फोटोज़ हो या फिर पीडीएफ फाइल, कोई भी डाटा को हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये करने के बाद हमें क्या करना है, नीचे यहाँ पे डन का ऑप्शन दिख रहा है, डन पे सिंपली क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करते ही क्या है, जो वीडियोस था वो हमारे मतलब फ़ोन पे जो है आईफोन पे आ चुका है। सो फ्रेंड्स, कंप्यूटर से हमारे फ़ोन पे आ चुका है जो अभी हमने वीडियो कॉपी किया था, ट्रांसफ़र किया था। अब चलिए मैं मेरे फ़ोन पे चेक करके आपको दिखाता हूँ कि मेरे फ़ोन पे जो वीडियोस अभी हमने ट्रांसफ़र किया या फ़ोटो ट्रांसफ़र किया वो कहाँ पे आता है फ़ोन पे, आईफोन पे, और कहाँ से वो चीज़ को आपको मिलेगा। सो फ्रेंड्स, फ़ोन पे चेक करने के लिए आपको डिस्प्ले मेरा फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डर मैंने स्टार्ट कर दिया, आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। देखिए हमें करना क्या है, जैसे कि यहाँ पे एक फाइल्स का ऑप्शन है, फाइल्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। फाइल पे क्लिक करते ही यहाँ पे देखिए मैं जा रहा हूँ ब्राउज़र, ये देखिए आई क्लाउड ड्राइवर मिलेगा, वन माई फ़ोन है तो मेरा आईफोन पे वन माई फ़ोन, और मैंने गूगल क्रोम का जो फोल्डर है ना इस पर किया था, तो गूगल क्रोम के फोल्डर को ओपन करूँगा और देखिए ये वाला फ़ोटो था जो कि मैंने कंप्यूटर से अपने यहाँ पर मतलब कॉपी किया था, तो ये तो मेरे फ़ोन पे आ गया। बट मैं चाहता हूँ ये वाला फ़ोटोज़ या वीडियो जो हमारे आईफोन का जो गूगल सॉरी जो फ़ोटोज़ का फोल्डर है, गैलरी है, गैलरी में शो हो जाए। तो उसके लिए क्या करना है, सिंपल सा क्लिक है, ये फ़ोटो है, यहाँ पे शेयरिंग वाला इस पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ से मैं फेसबुक में अपलोड करूँ, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, हर एक जगह भेज सकता हूँ। और यहाँ नीचे आपको सेव इमेज का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, बस हो गया, हमारे जो फोटो है वो गैलरी में सेव हो गया। अब चलिए मैं आपको फ़ोटोज़ पे जाके ये वाले चीज़ दिखाता हूँ। ये देखिए फ़ोटोज़ पे जो मेरा फ़ोटोज़ था मैंने अभी सेव किया गैलरीज पे, वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक बार मैं रिफ़्रेश कर लेता हूँ इसको फिर से। फाइलिंग पे गया, ये मैं एक बार फिर से कर लेता हूँ, आई थिंक ये क्लिक नहीं हुआ था। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से देखिए अभी मैंने जैसे बोला आपको करके दिखाता हूँ, मैंने फाइल्स पे गया, ये वाले फ़ोटोज़ को एक्चुअली मैं यहाँ से इसको पहले डिलीट कर देता हूँ, डिलीट कर दिया। यहाँ पे आपका फ़ोटोज़ आ जाता है बट वीडियोस फ़ोटोज़ कुछ भी हो मेरा फ़ोन पे नहीं आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे देखिए मेरे जो आईफोन्स का आईक्लाउड है ना ये पूरा मतलब have not be uploaded iCloud जगह नहीं होने के कारण ये ऐसा दिखा रहा है। बट मैं एक ये वीडियो मेरे पास पहले से ही है, देखिए ये वाले वीडियोज़ को अगर मैं यहाँ पे जाऊँगा इस तरीके से करूँगा एंड सेव वीडियोज़ पे क्लिक किया या फिर सेव फोटोज़ पे करेंगे ना तो यहाँ पे डबल आ जाएगा। देखिए आ गया ना, यहाँ पे आ जाता है। तो इस तरीके से गैलरी में आ जाएगा। सो आई होप कि आज के इस वीडियो पे मैंने आपको जो टिप्स एंड ट्रिक बताया अपने कंप्यूटर से आईफोन पे डाटा को ट्रांसफ़र करने का, कोई भी फोटोज़ वीडियोज़ या फिर पीडीएफ फाइल, बहुत ही अच्छा एक तरीका था। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कीजिए एंड आपके मन पे अभी भी कोई भी प्रकार का अगर सवाल है या फिर आपके साथ ये कुछ प्रॉब्लम हो रहा है करने में तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं हर किसी का कमेंट का रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। एंड इसी प्रकार का लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आप अपना यूट्यूब चैनल ब्रदर टेक को नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो अपने भाई के चैनल्स को, और बेल का यानी घंटा का आइकन को भी दबा दीजिए। चलिए चलता हूँ, बहुत ही जल्द फिर मिलूँगा एक लेटेस्ट और यूनिक वीडियो के साथ। फिलहाल आज के इस वीडियो पे इतना ही। Bye bye, take care and भैया थैंक्स फॉर वॉचिंग।